श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दर्शकों, आप सभी का हमारे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। हर माँ को यह उपाय करना है और आपको यह उपाय 10 फरवरी को करना है। यह उपाय हर माँ को करना है। यदि आपका बच्चा चिड़चिड़ा हो गया है, आपका कहना नहीं मानता है, गलत राह पर जा रहा है, आप उसे काफ़ी समझाने का प्रयास करते हैं लेकिन आपका मान सम्मान नहीं करता है, आपका कहना नहीं सुनता है, तो आप इस उपाय को अवश्य करें। हर माँ को अपने इस उपाय को करना चाहिए और यह उपाय आप पूजनीय श्री पंडित प्रदीप जी मिश्रा द्वारा बताया गया है, आप तक हम पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं। इस उपाय को पूरा जरूर सुन लीजिएगा, आपके बहुत काम की चीज़ है। आइए जानते हैं इसमें क्या-क्या सामग्री लगेगी। सबसे पहले हमें लेना है 31 बेलपत्र। 31 बेलपत्र ले लेना है। और हमें चाहिए 31 चावल के दाने। चावल के दाने टूटे फूटे नहीं होना चाहिए और बेलपत्र भी कटी फिटी नहीं होना चाहिए। बिल्कुल आखी बेलपत्र लें, आखा सेवा अक्षत का दाना भी सेगा होना चाहिए। और आपको ले जाना है भोलेनाथ के मंदिर में। आप मंदिर में और भी सामग्री साथ में ले जा सकते हैं। यदि आप यह उपाय घर में भी करना चाहते हैं तो घर में भी कर सकते हैं। आपके घर के आसपास मंदिर नहीं है तो आप अपने घर में भी यह उपाय करें। जैसे यहाँ पर दिखाया जा रहा है इस तरह विधिवत आप भगवान शिव की पूजन अर्चन करें। उसके बाद में आपको 31 जो बेलपत्र रहेंगे, एक एक बेलपत्र पे एक एक चावल का दाना रख लेना है। उसके बाद आपको एक एक करके एक एक बेलपत्र को चावल के दाने के साथ भोलेनाथ पर समर्पित करते चले जाना है। को ध्यान रखना है कि बेलपत्र इकट्ठे एक साथ नहीं चढ़ाने हैं, एक एक करके एक एक चावल के दाने के साथ में समर्पित करना है। बस इतना सा उपाय करना है। आपको यह उपाय सुबह ग्यारह बज के पाँच मिनट पर करना है। ग्यारह बजे के बाद आप इस उपाय को करें। बारह बजे के पहले पहले इस उपाय को कर लेना है आपको। आपको बस इस उपाय के साथ ही अपने बच्चे की भविष्य की और उसकी बुद्धि तेज होने की कामना करनी है। उसके प्रति आप जो भी मनोकामना रखते हैं वह बोलना है। और आपको एक एक बेलपत्र शंभेश्वर महादेव का नाम लेते हुए समर्पित करते जाना है। अपने बच्चे की कामना मन में बोलनी है। शंभेश्वर महादेव का स्मरण करते हुए आप यह उपाय करें। ऐसे में आपके बच्चे आपका आदर सत्कार करने लगेंगे, आपका कहना मानने लगेंगे, सही राह पर चलने लगेंगे। इस उपाय को करना ना भूलिएगा और अधिक से अधिक इस उपाय को अपने फैमिली, दोस्तों में, फ्रेंड्स में सभी जगह शेयर कर दीजिए ताकि हर माँ अपने बच्चे के लिए इस उपाय को कर सके। यदि आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। पूजनीय गुरु पंडित प्रदीप जी मिश्रा द्वारा बताए गए हर एक उपाय हमारे चैनल पर बताए जाते हैं। आप उन उपायों को अवश्य देखिएगा। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दर्शकों।